हेलो फ्रेंज आज मैं आपको 2017 की वी आईपी एक कोरियन मुवी एक्स्पेन करने वाला हूँ यह एक बहुत ही खतरनाक सीरियल किलर की स्टोरी है जिसे बकडने के लिए अलग-अलग गवर्मेंट काम कर रही होती है इस मुवी में बहुत ही अलग-अलग और अजीब चीजे अनफол्ड होती है इस मुवी में जैसा वायलनस है उस तरह का वायलनस आपने कभी भी नहीं देखा होगा तो चलिए इस खतरनाक थ्रियलर ऍस्थोरी को एकस्पेन करना स्टार्ट करते है movie start होती है और हमें agent पार्क दिखाया जाता है आचे airport पर उतरता है और हम होंग कॉंग आय हुआ है इसके बाद है एक American agent के पास जाता है जिसका नाम होता है Paul Paul को इससे एक काम होता है Paul इससे एक building दिखाता है ये कहता हैं, ऊपर जाकर तुम्हें उस आदमी को लेकर आना है, ये जो आदमी है, ये हमारा सीरियल गिलर है, इसका नाम होता है किम, पार्क को सबको सबोर्ट वगर्या दिया जाता है, सिसीटीव कैमेरे जवेकर सब बन करने वाले होते हैं, बाक का काम होता है कि अंदर पथ कर ते हुए या н लेड की अपनी स्कूल जा रही है तभी एक गाडी इसके पास आती है और इसी गाड़े में हमारा सिरियल किलर यानिकी किम है इस कीम के भी लोग होते है और इसे ही उठाकर लेकर जाते हैं इसके बाद हमें स्टोरी में और और एक पुलिस ओफिसर किम नहीं किया है, किम एक serial killer है और पहले भी इस तरह के case उसने देखे है, चान फिर अपने superior के पास आता है, यह जो case हुई थी इसके बारे में अपने superior को कहता है, उसका superior उससे कहता है कि इस case को तुम्हें drop कर देना है, इसका superior कोई भी action लेने वाला नहीं होता, चान इस पर ब बदली करा देते है, जिस लड़की को कीम और उसके साथ ही उठा कर गए थे, वो उसका rape करते है, इसे बहुत injure करते है, और फिर कीम आता है, उसे तडपा तडपा कर मार देता है, इस लड़की को इन्होंने मार कर पानी में डाल दिया था, यह body बहते वे थे North Korea तक आ चुक इसका मतलब है किम ने South Korea में भी बहुत सारे murder किये है, पुलिस बहुत ही किन से परिशान है, पार को उसके superior बुलाते है, पाउजो है, यह बहुत ही dangerous police officer है, यह criminal को पकड़ने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, इसे legality, non-legality, इसके बारे में कुछ भी फरक नहीं पड़ता जब तक criminal पकड़ा जा रहा है, इसे सब कुछ ठीक लगता है, अब पार का superior कहता है कि जल से जल इस scheme को तुम पकड़ लो, पार किसी भी हद तक जा सकता है, पर उसके superior उसे कहते है कि जादा कुछ तुम trouble में आ जाओ, ऐसा कुछ भी मत करो, इसके बाद एक मेहना गुजर ज जाता है और इसके superior ने suicide कर ली है, यह हमें दिखता है, पार को बहुत ही बुरा लगता है, अपने superior के office में जो सब चीजे थी, यह सब वो pack कर रहे होते है, serial killer के regardी, जो भी इसके superior को notes मिली थी, यह सर पार्क रख लेता है, पार्क को उसका forensic का डॉक्टर बुलाता है, जिस victim क body इने मिली थी, उस victim के अंदर इने एक DNA sample मिला है, अब इनके पास DNA sample है, तो कादिल को पकड़ना बहुत ही आसान हो सकता है, इसलिए अब पाक इने order देने लग जाता है, पाक अपने लोगों को कहता है, जिन्हों ने भी पुराने ऐसे काम किये है, इन सब की list तुम बना, इ उसे मारने लग जाता है, वो कहता है, जैसा मैं कहे रहा हूँ, वैसा ही तुम्हें करना है, मुझे सिर्फ serial killer को पकड़ना है, वो मैं कैसे पकड़ूंगा, यह मेरा decision होगा, इसके बाद थोड़ा time गुजर चुका है, पाक को serial killer के बारे में पता चल चुका है, और एक कीम ही की थी और उसे बचाने के लिए रीदे ने ही help की थी, अगर फिर से इसने कीम को नहीं बचाया, तो इसकी job trouble में आ सकती है, आज पुलिस यानि के पाक और उसके आदमी कीम को पकड़ने के लिए जा रहे होते हैं, इसके पहले पाक सहीज से court order निकाल कर लाता है, एजन रीद रीदे भी यहाँ पहुचता है, यहाँ पुलिस अल्रेडी आ चुके होती है, और इंटेलिजन्स और पुलिस इन दोनों के आदमी एक दुसरे से जगट रहे होते है, रीदे अंदर जाता है, और कीम को अरेस्ट कर रहा होता है, तब ही पाक वहाँ पहुच जाता है, पाक क लोग के नाम होतेता है, और कहता है, कि इनके साथ वो था, पाक फिर कहता है, इसका DNA हमें मिला है, कीम का लायर कहता है, कि जिस गाओ के वो लड़की थी, उस गाओ में हम फार्मिंग करते थे, उस लड़की नहीं हो सबजी खाई थी, इसी वज़े से DNA आ चुका होगा, पाक जिसे आया है, यह मैंने कभी भी नहीं कहा था, यनकि यह confirm हो चुका है, कि murder Kim नहीं किया है, पाक अब हमने आदमें हो से कहता है, यह जो लोग Kim के साथ थे, ऐसा वदावा कर रहे है, इन सब के तुम records निकालो, सब को से चाहिए होता है, जो lawyer Kim को represent कर रहा था, उसके भी bank record निक या है, पाक कहता है कि आजपास बहुत सारे security cams है, हम कही ना कही तो उसे ढूणनी लेंगे, यह सब कुछ security cameras की CD's वेगर लाते हैं, और सब कुछ ढूणने लग जाते है, बहुत सारे लोग इस पर काम करने लग जाते है, रीदे को पता करना होता है कि पाक कर क्या रहा है, पुलिस स्टेशन में food parcel देने के लिए जो आदमियाद है, यह से audio device पाक के office में लगा देते हैं, पुलिस स्टेशन की security cameras भी रीदे देख सकता है, अब जल्द ही पाक को security footage में कीम दिख जाता है, यानि कि मर्ड़ा जब हुआ था, तो कीम इसी शेहर में था, यह प्रूव हो serial killer लाग कर दे सकता है, यह दोनों एक deal ही हाग कर लेते हैं, हमने movie के first में देखा था, कि किम के friends होते हैं, जिनके साथ वो काम करता है, यही एक friend को ढूण कर वो पुलिस को दे देते हैं, पाक को उसका boss order देता है, कि किम को अब उसे छोड़ देना है, पाक कहता है, इस सब हमेर पास strong case है, अब हम इससे क्यों छोड़ेंगे, उसका boss उसे कहता है, कि असलिए serial killer अब पकड़ा जा चुका है, और बहुत सारे evidence उसके खिलाब भी मिल चुके है, कि हमें सिरियल killer चाहिए था, हमें और कोई भी trouble नहीं चाहिए, पाक जब disappointed होकर घर आता है, तो चान इसक पुछता है, तुम हो कौन, चान उसे अपनी identity नहीं पता था, चान कहता है, कि जो किम है, इसने और भी बहुत सारे murder किये है, इस murder के details और photos उसे देता है, चान फिर उसे कहता है, कि वो North Korea से है, चान कहता है, कि अगर तुम चाहो, फिर भी तुम किम का कुछ भी बिगार नही रहे, अगर वो फिर से किम को North Korea लेकर गया, तो किम को फासी देंगे, इसकी बाद पार्क मान नहीं रहा होता, पाक जब पुलिस टेशन पर जाता है, तब किम को छोड़ा जा रहा होता है, किम उस पर हस रहा होता है, पाक उसकी कॉलर पकड़ लेता है, किम उसे खेता है, य परीदे ने यह सब situation handle कर ली है, तो उसे promotion मिल जाता है, जिस होटल में किम को रखा हुआ होता है, वहाँ पर एक lady agent भी होती है, किम के हाथ बंदे होए होते, फिर भी इस agent को injure कर देता है, जब परीदे यह सब situation देखता है, तो बहुत इचिट जाता है, किम को बहुत मारता ह पाक को अब चैन का call आता है, चैन कहता है, किम जब होंग कॉंग में था, तब उसने एक tape बनाई थी, इस tape में वो murder कर रहा है, यह सब दिख रहा है, इस tape की location मेगरा उसे बता देता है, पाक जल्दी से जाता है और यह tape ले आता है, अब किम को arrest कर सकता है, नेक सिन में किम को यही protect कर रहा था, किम के जो father थे, यह बहुत बड़ा account समालते थे, इस account में अमेरिका के बहुत सारे पैसे है, account के बारे में सिर्फ किम को पता है, अब यह spy इसे पूच रहा है, क्या तुम्हें पता है, यह पैसे कहा है, किम कहता है, कि यह सब मेरे mind में है, अगर spy को पैसु की location चाहिए, तो इसे किम को protect करना पड़ेगा, इसी वज़े से रीदे भी इसे protect कर रहा था, अब यह spy किम को अमेरिका लेकर जाने माला होता है, जब यहां से जा रहा होता है, तो यह पाक वहाँ पहुच जाता है, किम को arrest कर लेता है, पाक किम को कहता है, कि लड़कियों के छोड़ने के लिए उसे खा जाता है, पाक की मर्जी नहीं होती, फिर भी उसे रीदे के पास जाना पड़ता है, वो court का order लाने की भी कोशिश करता है, पर यह हो नहीं पाता, अब पाक और रीदे दोनों बात करे होते हैं, अब रीदे इस से कहता है, कि अब इस country से चले जा चान को भी उसने बहुत मारा था, पर चान बच गया था, यह दोनों जब बात करे होते हैं, तो किम को American Agent लेकर जा रहे होते हैं, किम जल्दी से Agent की गन लेता है, उसे मार डालता है, यह पार्क के पास जाता है, और पार्क पर भी बहुत सारी गोलिया वो चलाता है, पाक के चान दिखते हैं कि रीदे और उसकी बॉस की बात हो रहे होती है, उसका बॉस उसे कहता है, कि अभी भी उन्हें कोई प्रॉल्म नहीं है, चान उसे North Korea ही लेकर जा रहा है, पर किम के फादर फिर से अब King बन चुके है, किम को वहा भी कोई भी प्रॉल्म नहीं आएगा, विखिफर्स में ने देखा था, कि पाक हौंक कॉंग में है, यानि कि किम ने उसको मारा था, पर पाक बज़ गया था। पाक को American agent ने order दी थी, कि कि तुम को जाकर उसे बचा कर लाना है। अब इस building में पाक जाता है, अंदर जाकर सब लोग को मार देता है। किम के पास वो पोचता है, किम कहता है कि क्या अब तुम आये हो मुझे बचाने के लिए, ये भी ठीक है, और फिर से साउथ कोरिया आ जा सकता है, पाक उसके नीज पर गोली चला देता है, किम कहता है कि ये तुम क्या करे हो, मैं बहुत इंपोर्टन्ट हो, मैं सब अकॉंट अगरा सब की इंफॉर्मेशन दे सकता हो, पाक केता है कि मुझे इससे फरक नहीं पड़ता, किम गिडिया लग जाता है, वो कहता है, तुम्हें क्या चाहिए, मैं तुम्हें सब कुछ दे सकता हो, पाक केता है, कि तुम्हें मरता हो, मुझे देखना है, ये इसकी मूँ में गंड डाल कर इसे मार डालता है इसका सर बैग में भरता है और नीचे लेकर जाता है अमरीके एजन को दे दिता है यह एजन चीट जाता है कहता है कि यह तुमने क्यों किया मैं तुम्हें सिर्फ उसे बचाने के लिए कहा था पाक केता है तुम्हें क्या लगता है कि वो सब अकाउंट्स रियल है यह चाइनिज गवर्मेंट के पास थे यह सब पैसे उन्होंने बहुत पेले ही ले लिए है तुमना टाइम वेस्ट कर रहे थे अब पाक बदला लेता है और वहाँ से चला जाता है यही मुवी एंड हो ज ुमाश्षा इंड पÅ बच्ट से निंधटोड़ जज साथ को ही मुवी झा कर दो बदला खो पमेह स में एवर्मेह दुमाश्ट्रूब बह debt खुम isn't। ऑले के अलाएं मोई想 कहः यह इस में जी म 혼गते है झाल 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 झाल